यह अभी भी जिंदा है जी हाँ दोस्तो सीधल काव्य के आने वाले एपिसोड समाप लोग देखने वाले हैं कि दोस्तो जैसा कि आदे को गिर्राज प्रदान का सारा सच पता लग जाता है जिसके बाद वो फैसला कर लेता है कि वो सारा सत सभी लोग को पता देगा तो गिराज प्रतान उसे रोकने कोशिच करता और गलती से दोस्तों आदी की सिर में चोट आजाती है जिसके बाद वो बेहोश हो जाता और सभी घरवालों को ऐसा लगता है कि आदी अभी दुनिया में नहीं रहा और काव्य को भी रिग्रेट होता है कि काश वो काव्य जो है अधी की सौरी एक्सेप कर लेती लेकिन दोस्ताब आधी जो है जिन्दा है वो किवल एक नाटक कर रहा है और वो चाहता है कि काव्य उसे माफ कर दे अब यह देखना है एंटेस्ट्रों के आखे कब आदी अपना इनाटक तोड़ता है कमेंट वोक्सर बताना तब तक ले कुर्प है